Hello everyone, good morning to all of you, welcome to the engineers Adda 24/7। मेरा नाम है अभिषेक कौशिक। तो कैसे हो? हेलो शोभित, चरण स्पर्श, हेलो, गुड मॉर्निंग सभी को। एक बार जल्दी से कंफर्म करा दो कि सबको प्रॉपर आवाज़ आ रही है। अगर हाँ तो then we can start the session. एक सेकंड रुकना गाइस, है ना, एक सेकंड रुकना, ये टेलीग्राम चल नहीं रहा है, एक सेकंड रुक जाओ बस। Good morning Sunil, good morning art with song. ठीक है सर। सो, एक बार जल्दी से मेरे को कंफर्म करा दो कि प्रॉपर आपको आवाज़ आ रही है। अगर हाँ तो फिर हम स्टार्ट करेंगे। ठीक है, थोड़ा सा डिले हो गया गाइज आज क्योंकि ये टेलीग्राम चल नहीं रहा था और इसी पे आपकी पीपीटी आती है। ठीक है, hello Gagan, hello Swagita, Sunil, arts with song, Roshni, सभी को गुड मॉर्निंग। ठीक है, चलो अब स्टार्ट करते हैं। एक बार जल्दी से आप सेशन को लाइक और शेयर कर दो फटाफट। ठीक है, और चलिए स्टार्ट करते हैं। इफ़ अगर आपको डाउनलोड नहीं किया है अभी तक आपने एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो। कहाँ से? प्ले स्टोर पे मैं सॉरी डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है आपको डाउनलोड करने का। सो, अगर डाउनलोड नहीं किया अभी तक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो, क्योंकि ये सारे बेनिफिट्स उसमें आपको मिलेंगे एक साथ। ठीक है, और if you haven't subscribe till now, अगर आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है engineers adda 247 के चैनल को सब्सक्राइब कर लो फटाफट, बेल आइकन को साथ में प्रेस कर लेना। और ये रहा आपका सामने question. <clears throat> Hello Sujan, good morning जी, गुड मॉर्निंग।
सो बताइए एक बार जल्दी से क्या आंसर इसका आएगा। थोड़ा सा डिले हुआ बिकॉज टेलीग्राम पे जो लिंक आता है, जो आपकी पीपीटी आती है, उसी से ही पढ़ाया जाता है, वो टेलीग्राम ही ओपन नहीं हुआ था। ठीक है, तो एक बार जल्दी जल्दी आंसर करते चले जाओ फटाफट, क्या क्या आंसर आपके आ रहे हैं। ठीक है, क्या क्या आंसर आपका आ रहा है बताना जल्दी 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 अब आंसर करते चले जाओ। सारे स्टूडेंट कहाँ गए वही मैं सोच रहा हूँ गगन, सारे स्टूडेंट गए कहाँ? क्या आंसर आएगा इसका बताना। वन इज द अलग, जो अलग है वो आपको बताना है, जो अलग है वो आपको बताना है। जो अलग है वो आपको बताना है। Hello Swati, good morning. Four words has been given, out of the three are alike in a same, मतलब एक जैसे हैं, एक अलग है। ऑप्थेमोलॉजी है, माइकोलॉजी है, इकोलॉजी और डर्मेटोलॉजी। तो ऑप्थेमोलॉजी, माइकोलॉजी और डर्मेटोलॉजी ये आपके एक जैसे ही कनेक्टेड है, है ना, क्योंकि ये आपके बॉडी से कनेक्टेड है, मतलब कि शरीर से कनेक्टेड है। इकोलॉजी जो होगा वो अलग हो जाएगा। यही आपका option number C will be the correct answer. Next on your screen जो कि वेन डायग्राम का एक क्वेश्चन है, इसको बताइए फटाफट। इसको बताइए क्या आंसर इसका आएगा। क्या आंसर इसका आएगा बताना। What is the number of rural businessman who are not graduate? Sunil कह रहे हैं आठ, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। बाकी लोग भी बताओ फटाफट।
जल्दी जल्दी से बताइए बाकी लोग भी क्या आंसर आपका आ रहा है। <clears throat> बताइए क्या आंसर आ रहा है। ऑप्शन नंबर ए, देखो इजी है। In a following diagram the circle represent the rural folk, ये है रूरल फोल्क, ठीक है, आर एफ कर देता हूँ मैं इसको। The triangle represent the businessman, ये है आपके बिजनेसमैन, ठीक है। And the rectangle represent the graduate, rectangle जो है वो क्या है, ग्रेजुएट है, ठीक है। Study the diagram carefully and answer the question that follow, जो फॉलो करेगा वो आपसे पूछा है what is the number of the rural businessman, जो रूरल बिजनेसमैन होंगे यानी कि सर्किल के अंदर भी आना चाहिए और आपका ट्रायंगल के यानी, ट्रायंगल के अंदर भी आना चाहिए। हु आर नॉट ग्रेजुएट, लेकिन ग्रेजुएट नहीं है यानी कि वो रेक्टेंगल, रेक्टेंगल के अंदर नहीं जाएगा बस, है ना। तो ऑप्शंस की हेल्प से जा सकते हो आप, जैसे आठ है, आठ आपका सर्किल के अंदर भी जा रहा है और ट्रायंगल के अंदर भी जा रहा है, ये आंसर हो जाएगा। ग्यारह नहीं होगा क्योंकि ग्यारह इसके अंदर आ चुका, सात भी नहीं होगा और पंद्रह तो होगा ही नहीं, ठीक है। हाँ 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 हाँ, आर्ट्स विद बिल्कुल ठीक है। चलो इसको बताना, ये आपका एक सीरीज है, नंबर सीरीज, लेटर सीरीज है, इसको अरेंज कर दो फटाफट। हेलो आदर्श, गुड मॉर्निंग जी। सो जल्दी जल्दी एक बार सेशन को भी शेयर करते जाओ फटाफट, है ना, सो दैट सभी लोग टाइम पे आ जाएँगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स आए नहीं हैं आज, है ना, बहुत सारे स्टूडेंट्स आए नहीं हैं, तो क्यों नहीं आए हैं रीज़न मेरे को भी नहीं पता, तो उन तक ये सेशन तो पहुंच जाएगा एटलीस्ट, वो आ जाएंगे फिर। <clears throat> ठीक है, जल्दी से बताइए क्या आंसर आपका आ रहा है, क्या आंसर आ रहा है इसका। हेलो मोहित, प्रणाम, कैसे हो? Option number B, okay, option number B, ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। देखो देखो एक तो आप एक तो काउंट करके ये पता कर सकते हो टोटल कितने हैं, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, बीस है टोटल, है ना। तो या तो चार चार के गैप में जाएगा या पाँच पाँच के, मोस्ट प्रोबेबली तो यही होता है, है ना। तो अगर हम देखेंगे तो आर के बाद अगर यहाँ देखो एम आ रहा है तो मोस्ट प्रोबेबली एम से स्टार्ट हो सकता है, है ना। तो ऑप्शन नंबर बी हो सकता है, एक बार पुट करके देख लो, हाँ R M V Q L, फिर आर एम वी क्यू आ जाएगा यहाँ, फिर वी आ जाएगा यहाँ, फिर एल आ जाएगा और यहाँ पे वी आ जाएगा। तो R M V Q L, R M V Q L, R M V Q L, ये आपका चलता जा रहा है पाँच पाँच के गैप पे। क्लियर है? ठीक, आगे बढ़े। चलो ये आपका है इंग्लिश डिक्शनरी के अकॉर्डिंग इनको अरेंज करना है। फटाफट इसको अरेंज करके हमारे को बता दो कितना आंसर आपका आ रहा है। <clears throat> इंग्लिश के अकॉर्डिंग, इंग्लिश डिक्शनरी के अकॉर्डिंग लगाना है, जो पहले आएगा उसको पहले लगा दो, फिर बाद में, फिर लास्ट में, ऐसा। और सेशन को भी शेयर कर दो गाइज जल्दी जल्दी। ऑप्शन नंबर बी रोशनी का आंसर आ चुका, वेरी गुड। देखो इजी था ये तो, है ना। टोपोलॉजी है, टॉपर है, टॉलरेंस है, टुगेदर है, टुमारो है, है ना। तो पहले पे कौन जाएगा? टी ओ जी, जी पहले आता है तो फोर से स्टार्टिंग हो जाएगी, फोर तो सभी में ही है। Two two three five, two two three और फाइव में से देख लो, टी ओ पी आ जाएगा, T O P, P Q L, तो M N O P, M आना चाहिए, यानी कि फाइव से स्टार्टिंग होनी चाहिए, है ना। फाइव से पहले एम से पहले एल भी है तो एल एम आता है, है ना, दैट इज थ्री। तो option number B will be the correct answer. ठीक है, आसान था ये भी। इसको बताओ, इसको बताइए क्या आंसर इसका आएगा। What will be the correct logic of this question in a certain code language. Cow को इसने लिख दिया ये, ठीक है, और डॉग को इसने लिख दिया ये, रैट को क्या लिखा जाएगा बताइए, क्या आंसर आएगा इसका। इजी है, काफ़ी मुश्किल नहीं है, है ना। जस्ट, अ, देख लो कितने कितने का गैप चल रहा है, उस हिसाब से आप आइडिया लगा सकते हो फिर। हेलो पल्लव सरकार, गुड मॉर्निंग जी। Hello Nisha, good morning, good morning सभी को। बताइए आंसर। लेट हो गई हाँ, थोड़ा सा, कोई नहीं, मैं भी लेट था आज तो। चलो इसको बताओ। In a certain code language cow को इसने लिखते हैं ये। Hello Payash Kumari, good morning जी। देखो आसान सा ही है, अगर आप फ-, बीच का लेटर भी चेक करोगे ना, ओ से यह आर आ रहा है, ओ पी क्यू आर, मतलब तीन बढ़ गया, ओ से यहाँ पी क्यू आर, तो ए से बी सी डी, डी बीच में आना चाहिए, यानी कि इसको आप एलिमिनेट कर दो बी को ऑप्शन को तुरंत ही।
सर प्लीज़ हिंदी में भी पढ़ाइए। शिवाश, शिवेश उपाध्याय, हिंदी में ही बोल रहा हूँ मैं, है ना, मेरे पास दूसरी लैंग्वेज आती भी नहीं है, इंग्लिश और हिंदी को छोड़ के बस, है ना। हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ा रहा हूँ क्योंकि दोनों बाइलिंगुअल स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे, है ना। तो कुछ स्टूडेंट्स हैं जो बिल्कुल हिंदी में है प्रॉपर और कुछ स्टूडेंट्स हैं जो इंग्लिश में है, है ना। अब ये तो इंग्लिश में नहीं हो सकता ना, ये तो हिंदी इंग्लिश दोनों कॉमन ही रहेगा ना, ठीक है। अगर मैं यहाँ से सी से देखूँगा तो सी डी ई एफ, तो डी से डी ई एफ जी, तो ये जो फर्स्ट वाला था इसको यहाँ उठा के यहाँ पे डाल दिया, बढ़ा के आगे सी डी ई एफ तीन बढ़ा दिए। यहाँ से देखोगे तो डी ई एफ जी, तो R S T U, U आ जाएगा लास्ट में, that is option number D will be the correct answer, क्योंकि डब्ल्यू यहाँ है और इसको हम एलिमिनेट कर चुके हैं, वी नहीं हो सकता, ठीक है। Arts with song C option नहीं है, ठीक है, D will be the correct answer. और ये आपका आसान सा एक क्वेश्चन है, है ना। ये तो आ, वो है ब्लड रिलेशन, इसको तो खुद भी कर सकते हो आप, ठीक है, इसको तो खुद कर लेना, इजी सा क्वेश्चन है, बड़ा मुश्किल नहीं है, है ना। यहाँ पे चलते हैं, ये आपका एक नॉन वर्बल का क्वेश्चन है, इसको बताइए। एक नॉन वर्बल का क्वेश्चन है आपके सामने ये, इसको बताइए क्या आंसर इसका आएगा, ठीक है। टाइमर भी अगर मैं इसमें चलाना है तो मैं टाइमर भी चला दूंगा आपके लिए, तो आपको टाइम भी पता चलता रहेगा कितनी कितनी सेकंड्स में आप सोल्व कर रहे हो क्वेश्चन को, ठीक है। जैसे ये है select the option which is, अच्छा ये फिगर जो है इम्बेडेड है, ये छुपा हुआ है इसमें, लेकिन रोटेशन अलाउड नहीं है, मतलब आप मूव नहीं करा सकते उसको, ठीक है, घुमा नहीं सकते। वेरी गुड, बहुत बढ़िया रोशनी, है ना। तो आपको ये देखना था, ये साफ साफ दिख रहा है यहाँ पे, है ना, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। जैसे ही ऑप्शन नंबर ए मिल जाता है फिर आप आगे मूव मत करो कि हाँ मैं बी को भी चेक करूंगा, सी को भी, डी को भी, ऐसा मत करना फिर, है ना। स्वागिता डी नहीं होगा answer, D is the wrong one. इसको बताना, ये तो आसान सा एक सीरीज है, है ना, डिक्रीजिंग ऑर्डर में एक सीरीज दे रखी है आपको, फटाफट इसको बताओ, फटाफट इसको बताइए क्या आंसर आ रहा है। और लाइक्स गाइस बारह ही दिख रहे हैं मेरे को यहाँ पे, वो तो बहुत गलत बात है, है ना, बहुत गलत बात है। बारह लाइक्स तो एटलीस्ट जितने लाइव हैं उतने लाइक्स तो होने चाहिए ना। सेलेक्ट द लेटर क्लस्टर जो रिप्लेस कर देगा इसको फॉलोइंग सीरीज को, तो वाई से देख लो, वाई से डब्ल्यू हो गया, फिर यू हो गया, तो कितने कितने का गैप चल रहा है वो देख लो आप। तो डब्ल्यू एक्स वाई, तो वी यू वी डब्ल्यू, तो क्या हो जाएगा, एस हो जाएगा, एस टी यू होता है तो एस से स्टार्टिंग हो जाएगी, तो इसको एलिमिनेट करो, इसको एलिमिनेट करो। लास्ट लेटर आप चेक कर सकते हो, टी आ रहा है, फिर आर आ रहा है, फिर एन आ रहा है, उसके बाद में एन जाना चाहिए, that is option number D. Clear सबको?
चलो इसको बताओ, है ना। ये जो सेकंड वाला है, ये सेकंड वाला रिलेट कर रहा है फर्स्ट वाले से इससे, तो ये जो यहाँ फोर्थ आएगा वो थर्ड से रिलेट करेगा, तो फोर्थ क्या होगा वो आपको बताना है बस। इजी है, मुश्किल नहीं है, है ना। Select the option that is related to the third cluster in the same way in the second one is related to the first one. तो ये C D E F G H I J K L M N O P Q, ठीक है। एस से फिर देखोगे तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए कह रहे हैं अयान, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वेरी गुड गाइस। तो उतना ही गैप जितना बढ़ रहा है उतना ही आगे बढ़ा दो आप, तो that is option number T से जी हो गया, ठीक है। That is option number Y आपका लास्ट में जाना चाहिए, option number A will be the correct answer, ठीक है। आगे बढ़े, बहुत सारे क्वेश्चन आज हमें डिस्कस करने हैं, तो थोड़ा फास्ट चलेंगे आज, क्योंकि ये सब चीज़ चीज़ें आप सीख चुके हो, है ना। वेरी गुड आदर्श, बहुत बढ़िया, थोड़ा फास्ट चलेंगे आज, ठीक है। इसको अरेंज करना फर्स्ट फर्स्ट जल्दी जल्दी। क्या करेंगे, सिर्फ बीस तीस सेकंड में ही करना होता है इस क्वेश्चंस को। पहले तो डिवाइड देख लो कहाँ पे, क्योंकि आइडिया वहाँ से आपको लग जाएगा। बराबर आपका आ रहा है यहाँ पे, है ना, और यहाँ माइनस यहाँ प्लस आएगा, तो ये डिवाइड करेंगे इसको, तो चौदह से कैंसिल हो जाएगा, चौदह निम्मा एक सौ छब्बीस, नौ आगे, और पचपन इंटू नौ कर दो, ठीक है। बराबर आपका हो जाएगा, यहाँ पे क्या है, ये माइनस है और ये प्लस है, तो पाँच सौ पच्चीस, तो यहाँ पे आ जाएगा पाँच सौ पच्चीस में से आपको पाँच सौ तीस को माइनस करना पड़ेगा, यानी कि आठ नौ और तीन बारह, यानी कि चार सौ पचानवे आपके होने चाहिए। और नौ पंजे पैंतालीस, चार, नौ पंजे पैंतालीस और चार कितने होते हैं, four ninety five. That is option number A आपका करेक्ट है, ठीक है, इजी था। चलो ये बताओ, ये आपका है अनफोल्डेड, मतलब आ, फोल्ड करके उसको पंच किया गया है, है ना। क्या आंसर इसका आएगा बताओ, क्या आंसर इसका आएगा? The sequence of the folding a piece of paper, एक पेपर को फोल्ड किया गया, and the manner in which the paper is folded and cut कर दिया गया फिगर्स में, तो how would this paper look when is the unfolded, जब उसको अनफोल्ड किया जाएगा, जब उसको खोला जाएगा तो कैसा दिखाई देगा वो, है ना। ये क्वेश्चंस कभी गलत मत करना, ये बहुत ईजी होते हैं, है ना। ये तो फ्री के मार्क्स होंगे, क्योंकि देखो ये फोल्ड कर दिया, एक बार और फोल्ड कर दिया, एक बार ऊपर की तरफ फोल्ड कर दिया, फिर इसने ये कर दिया, तो आपको ये तो पता चल गया जब ये नीचे आएगा तो कैसा दिखाई देगा। ये जस्ट नीचे आएगा तो ये ट्रायंगल जो उल्टा हो जाएगा यहाँ, है ना, ये तो सीधा बना हुआ है, इसको हटा दो, ठीक है। अब ये जो ट्रायंगल ऊपर है तो सबसे नीचे ट्रायंगल आना चाहिए, इसको भी हटा सकते हो, इसको भी हटा सकते हो, सिर्फ ऑप्शन नंबर ए आ रहा है, है ना। तीन तो मैं एलिमिनेट ही कर चुका, ठीक है। चलो ये आपका सामने है एक ब्लड रिलेशन, आसान सा क्वेश्चन है। छह मेंबर हैं, छह मेंबर हैं ये, P Q R S T U in a family, T is the brother of P's husband, ठीक है, U is the mother of T, इस तरीके से वैल्यूज आपको दे रखी है, ठीक है। क्या आंसर आएगा बताओ, तीस सेकंड हो चुकी है। डायरेक्ट आप क्या करो, फैमिली ट्री बना दो और कुछ नहीं करना, है ना। क्या होगा, छह मेंबर्स थे आपके पास, P Q R S T U, ठीक है, छह मेंबर्स हैं in a family, T is the brother of P's husband, तो जो पी का हस्बैंड है, तो पी का हस्बैंड है यानी कि पी एक फीमेल मेंबर होगी, है ना, पी का हस्बैंड हो गया यहाँ पे, और टी जो है वो ब्रदर है इसका। अगर टी ब्रदर है तो टी का भी जेंडर क्लियर है यहाँ पे, क्लियर। अब आगे देख लेते हैं, U is the mother of T, U जो है वो मदर हो जाएगी तो यू को ऊपर बिठा देते हैं हम इस तरीके से। Q is the daughter of S, अच्छा, and P, Q is the daughter of S and P, तो एस और पी की डॉटर है तो एस यानी कि यहाँ पे आएगा यहाँ, और क्यू जो है इनकी डॉटर है तो क्यू नीचे आ जाएगा। Q is the daughter of S and P and the grand daughter of R, grand daughter है किसकी, आर की, तो यानी कि आर जो होगा वो यहाँ पे एक इस तरीके से जाएगा, आर इसका ग्रैंड फादर हो जाएगा। How is R related to T, R related to T कैसे होगा, आर तो फादर बन गए उसके, है ना, आर तो फादर बन गए, इजी था, क्लियर है सबको, आर तो फादर बन गई, इजी था, है ना। ये आपका डायग्राम बनना चाहिए था, अगर ये बन जाता है तो वेल एंड गुड, आपका आसानी से आंसर आ जाएगा। ये आपके सामने एक number series, missing number series है, इसको एक बार जल्दी से बताओ कितना आ रहा है आंसर। तीस सेकेंड आपके पास है, तीस सेकेंड आपके पास है। एक बार गैप चेक करके आइडिया लगा लो, है ना, गैप चेक करके, गैप करके कुछ आइडिया लग जाएगा आई थिंक आपको। नहीं पता चल रहा है तो फिर और कुछ सोचेंगे, है ना। बताइए। Option number B, very good Mohit, बहुत बढ़िया। और भी लोगों को बताओ जल्दी जल्दी फटाफट।
वन फोर्टी फोर, ठीक है, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, है ना। देखो गैप्स चेक करके देख लो, आइडिया आपको तो लगेगा तभी, है ना। जैसे उना इकसठ से सत्तर हो गया है, यानी कि प्लस के नौ हो गया है। अब नौ लिखते ही आपको एक आइडिया लगना चाहिए कि ये तीन का स्क्वायर है, है ना। यहाँ से आगे देखेंगे तो कितना हो गया, पच्चीस हो गया। अब तो ये कंफर्म हो गया, अब तो ये कंफर्म हो गया, यानी कि तीन का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, हंड्रेड परसेंट। फिर यहाँ तीन और दो पाँच, पाँच और दो सात, सात का स्क्वायर आना चाहिए, यानी कि फोर्टी नाइन होना चाहिए। पर एक बार ये चेक भी कर लेते हैं ये कितना आ रहा है, तो एक और ये दो और ये एक, है ना, ये ग्यारह का आ रहा है, यानी कि तीन पाँच सात नौ, नौ यानी कि यहाँ एटी वन आना चाहिए, है ना, यहाँ एटी वन आना चाहिए। ओड नंबर्स के स्क्वायर है, ये पच्चीस था, यहाँ उनचास है, फिफ्टी नाइन, फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन इसमें ऐड करोगे तो नौ और पाँच चौदह, नौ और चार तेरह और एक चौदह, ये वन फोर्टी फोर आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। इजी था, बस गैप चेक करके आपको आइडिया लग जाएगा पक्का। देखते ही दो नंबर को देखते ही आपको आइडिया लगना स्टार्ट हो जाता है कि हाँ ये स्क्वायर्स में चलेगा ही चलेगा, ठीक है। चलें आगे, चलो इसको बताओ। ये है आपका सिलोजिज्म का क्वेश्चन, और आई थिंक आपको ऑप्शन नंबर डी दिख नहीं रहा है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डी को, ठीक है। One two and three follow, one two and three follow, क्या आंसर आएगा बताओ। <coughs> प्राइम नंबर का स्क्वायर है बबलू, प्राइम नंबर नहीं थे वो, नो प्राइम नंबर नहीं होता पहली बात तो, ठीक है, ये ओड नंबर्स थे। क्लियर है? इसको बताइए स्टूडेंट्स, जल्दी जल्दी सेशन को लाइक और शेयर भी कर दो। ओनली सत्रह लाइक्स मेरे को दिख रहे हैं, twenty seven people are now watching, ये तो बहुत गलत बात है, है ना, ये तो बहुत गलत बात है। जल्दी जल्दी सेशन को भी शेयर कर दिया करो, ऐसा मत करो, ये सेशन सब तक पहुंच जाएगा। फिर वन एंड टू फॉलो, चलो देख लेते हैं। रीड द, ये फटाफट पढ़ो इसको, देख लो क्या पूछा है, लॉजिकली फॉलो पूछा है बस, है ना। इसको डायग्राम को बना दो। All bean bags are chair, सारे के सारे बीन बैग्स जो होंगे ना, बी भी लिख देता हूँ मैं इसको, बीन बैग्स जो है वो क्या है, चेयर है, ठीक है। ऑल चेयर आर कॉचेज, सारे के सारे चेयर जो हैं ये चेयर है, वो क्या है, काउचेज है, ठीक है। ऑल काउचेज आर सोफा, सारे के सारे काउच जो है वो क्या है, सोफा है, ये सोफा है। तो ये डायग्राम आपका बनना चाहिए था।
आ, मेरा आंसर लेट जा रहा है sir due to the train journey. Okay Payas, ठीक है ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। कंक्लूजन देख लेते हैं। सम सोफाज काउचेज, कुछ सोफा जो है काउच होंगे क्या? देखो कुछ सोफा जो है, सोफा कहाँ पे है? बड़ा वाला सर्किल। कुछ सोफा काउच होंगे, बिल्कुल होंगे। ये पूरा का पूरा सोफा जो है, कुछ सोफा जो है काउच होंगे होंगे जो मैंने ब्लू ब्लू मार्कर से शेड किया है, ठीक है, यानी कि ये वाला तो सही है। Some couches are bean bag, कुछ काउचेज जो होंगे वो बीन बैग होंगे, ये भी सही बात है, है ना। ये वाला पोर्शन तो काउचेज का बीन बैग हो ही रहा है, तो ये वाला भी सही है। All couches are bean bag, सारे के सारे काउचेज बीन बैग होंगे? नहीं, सारे काउचेज बीन बैग नहीं है, सारे के सारे बीन बैग काउचेज है, मतलब उल्टा है, ठीक है। तो यानी कि ये तीसरा तो गलत हो गया। Only one and two follow, that is option number B आपका सही हो जाएगा। One and two follow, option number B will be the correct answer, ठीक है। क्लियर है सबको? चलें आगे। लो जी, इसमें बताओ लॉजिक, इसमें बताओ मेरे को लॉजिक, क्या लॉजिक इसमें चल सकता है, ठीक है। ये तीन जो है इसके नीचे है, ठीक है, छत्तीस के नीचे, और ये क्वेश्चन मार्क यहाँ पे है। बताइए क्या लॉजिक इसमें लगा सकते हो आप? <clears throat> क्या लॉजिक चलाओगे बताओ इसमें? What will be the correct logic here? <clears throat> चौबीस, छत्तीस और बत्तीस है रोज़ की अगर मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। रोशनी का आया अट्ठारह, पल्लव कह रहे हैं B, okay. Roshni what will be the correct logic? छः तीन और फिर क्वेश्चन मार्क, बारह दो चौबीस, फिर बारह चौवन और चौबीस, ये आपको दिया हुआ है। गगन भी अट्ठारह कह रहे हैं, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। Here what will be the correct logic जो आपने अप्लाई किया बताओ, because I am interested in logic, क्योंकि लॉजिक से ही गेम पलटता है, बाकी तो सेम ही है, ठीक है, बाकी तो सेम ही है, सिर्फ लॉजिक से ही गेम पलटता है।
सुजन भी अट्ठारह कह रहे हैं, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। रोशनी बता रहे हैं ट्वेंटी फोर इंटू छः किया एक सौ चवालीस आ गया, जो कि बारह इंटू बारह है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। छत्तीस इंटू तीन, यानी कि अगर आप ध्यान से देख रहे हो कि इसमें चार रोज आ गई हैं एक तरह से, है ना, चार रोज हैं और तीन कॉलम्स है, है ना। तो अगर आपको बीस सेकंड के अंदर आंसर मिल रहा है, जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था, ऐसे क्वेश्चंस को ना बीस पच्चीस सेकंड देनी चाहिए। अगर आपको लॉजिक पता चल गया, जैसे रोशनी को तो पता चल गया, बाकी लोगों को नहीं पता चला था इसमें, है ना, तो वो क्या करेंगे, वो एकदम स्किप करेंगे एग्जाम में इस क्वेश्चन को, क्योंकि बार बार अगर आप इस पर मूव करते रहोगे तो बाकी के क्वेश्चंस फिर छूट जाएंगे आपसे, क्योंकि ये होते हैं ट्रैप वाले क्वेश्चंस। आपका मन करेगा इसको करने का, बट हमेशा ये वो मत करना कि हमेशा आएंगे ही आएंगे, है ना, एकदम से लॉजिक मिल जाएगा दस सेकंड में, नहीं होता कभी कभी, है ना। जैसे यहाँ तो आपको क्योंकि नंबर्स थोड़े आसपास है, छोटे छोटे नंबर्स है, तो आपको आइडिया लग गया है, है ना। जैसे चौबीस इंटू छः करोगे तो एक सौ चवालीस, जैसे रोशनी बता रही है, और बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस, है ना। यहाँ करोगे तो छत्तीस इंटू तीन करोगे, छत्तीस दिया एक सौ आठ, है ना, और चौवन दूनी एक सौ आठ हो जाते हैं, है ना। <coughs> चौबीस का स्क्वायर कितना होता है, पाँच सौ छिहत्तर, और डिवाइडेड बाई आप बत्तीस करोगे तो यहाँ से आपको आइडिया लग जाएगा कितना, अट्ठारह, ठीक है, क्लियर। चलो ये बता दो एक बार, डिक्शनरी के अकॉर्डिंग लगा दो सबको। वर्ड्स आपके सामने हैं, मैन्यूस्क्रिप्ट है, माइनर है, मेलेडी है, मेलेशियस है और मेमोरी है। ये पांच वर्ड है, इनको फटाफट अरेंज कर दो अकॉर्डिंग टू द ऑप्शंस। ये वाले क्वेश्चन तो कभी गलत मत करना, क्योंकि ये अगर ये आप गलत कर दोगे ना तो फिर हंड्रेड परसेंट गलत हो जाएगा, क्योंकि ऑलमोस्ट ये क्वेश्चन सभी करेंगे, ठीक है। अब देखो कहाँ से स्टार्टिंग कर सकता हूँ मैं। अगर मैंने एम ए से स्टार्टिंग करी और एन आ रहा है, एन से पहले, बट आपको एल भी मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर वन से और वन से तो स्टार्टिंग होगी नहीं, तो फोर वन तो सेम ही आ रहा है, थ्री और फाइव में से देख लो पहले क्या आएगा, एम ई एल, एल पहले आएगा या एम पहले आएगा? ऑब्वियसली एल पहले आएगा, है ना। Option number A will be the correct answer, ठीक है। चलो ये बताओ, <clears throat> इसको बताइए क्या आंसर इसका आएगा। ये होते हैं वेन डायग्राम वाले क्वेश्चन।
है ना। Select the Venn diagram that best represent the relationship between the following. क्या क्या है? फर्नीचर है, बेड है, चेयर है, डाइनिंग टेबल है। ये तो आसान है, है ना। फर्नीचर के अंदर ही बेड, फर्नीचर से ही बेड बनेगा, चेयर बनेगी, डाइनिंग टेबल बनेगी, तो तीनों अंदर चले जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा। ठीक है, चलो एक ये क्वेश्चन है आपका जो कि मिसिंग नंबर सीरीज है, इसको बताओ फटाफट। ये डिक्रीजिंग है, डिक्रीज नंबर सीरीज दे रखी है आपको, सिर्फ गैप चेक कर लो क्योंकि नंबर्स आसपास ही है, ज़्यादा दूर दूर नहीं है। ठीक है, इसका आंसर बताओ फटाफट, इसका आंसर बताइए। तीन सौ बावन है, दो सौ अट्ठासी है, तीन सौ बावन, दो सौ बावन है, फिर दो सौ छत्तीस है, तो डिक्रीज उसमें चल रही है सीरीज। ठीक है, डिक्रीजिंग उसमें चल रही है, तो गैप चेक कर लेते हैं एक बार, आइडिया तभी लगेगा अपने को। यहाँ पे चार और यहाँ आठ और छः चौदह, सिक्सटी फोर तो यहाँ माइनस हो गए। यहाँ पे देखेंगे तो छः और दो आठ और यहाँ छत्तीस माइनस हो गए। यहाँ पे देखेंगे तो छः और छः बारह और चार तीन सोलह हो गए, तो ये आठ छः और चार। ठीक है, तो यहाँ क्या होना चाहिए, दो होना चाहिए। फिर दो का स्क्वायर कितना होगा, चार, तो दो सौ छत्तीस में से दो चार माइनस करोगे तो दो सौ बत्तीस आ जाएगा। That is option number C will be the correct answer. ठीक है, चलो ये बता दो, ड्यूरेबल्स है उसको इसने ये कोड कर दिया, फिजिबल को क्या कोड किया जाएगा according to the options. Durables को इसने ये कोड किया है, फिजिबल को क्या कोड किया जाएगा आपको ये बताना है। बताइए, दो और दो चार और दो छः, छः और दो आठ, आठ इसमें है, आठ लेटर्स आपको दे रखे हैं, ड्यूरेबल्स को रिटर्न कर दिया इसने, और फीजिबल को क्या कोड किया जाएगा। तो अगर आपने ड्यूरेबल्स का पता लगा लिया कि ड्यूरेबल्स को कैसे लिखा गया है ये, तो ऑटोमेटिकली फीजिबल तो पता चल ही जाएगा फिर ऑप्शन से, है ना, फिर ऑप्शंस को एलिमिनेट कर लेंगे। ठीक है, बताओ। वेरी गुड मोहित, बहुत बढ़िया। देखो इसमें तो I think idea लग रहा है आपको। अगर मैं ए की बात करूंगा यहाँ तो ए का बी बन गया है, आर का एस कर दिया, मतलब फर्स्ट चार लेटर को उठाओ और यहाँ पे फर्स्ट चार लेटर इसने लिख दिए हैं एक एक बढ़ा के, तो ए का बी, आर का एस, यू का वी, डी का ई कर दिया। फिर यहाँ से देखेंगे तो लास्ट आर एस, एस का टी बना दिया, R S S T E F और एल एम बी सी। तो यहाँ से उठाया इसने और लास्ट लेटर से उठाने के बाद यहाँ पे ये लिख दिया। तो चार चार लेटर को उठा लो आप। तो यहाँ से आप देखोगे तो एस का क्या बन जाएगा, S T A B E F हो जाएगा और एफ और जी हो जाएगा। एफ जी तो नहीं है यहाँ पे, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, सिर्फ ऑप्शन नंबर डी है। सिर्फ आपको फर्स्ट चार लेटर आपको देखने थे, आगे पूरा चेक करने की जरूरत ही नहीं थी, ठीक है ना, क्योंकि यहीं ऑटोमेटिकली आपको आंसर मिल जाता <clears throat> है ना। तो आगे के चेक मत किया करो, फिर जैसे ही आंसर मिल जाता है, क्योंकि फालतू में आप टाइम ही वेस्ट कर रहे होंगे वहाँ पे फिर। <coughs> ये एक थोड़ा मैथ्स के क्वेश्चन मान सकते हो इसको, मैथ रीजनिंग जो भी आप मानना चाहो, कि अविनाश को अठहत्तर परसेंट मार्क्स मिले एग्जाम में, कपिल को सिक्सटी फोर मिले सेम एग्जाम में। Sum of the marks obtained by Kapil and Avinash जो है वो कितना है, नाइन टू थ्री है। Find the marks obtained by Kapil in the examination, ठीक है। आ, ये क्वेश्चन सर घुमा रहा है, कौन सा क्वेश्चन घुमा रहा है आदर्श? ये एक क्वेश्चन था है ना, इसकी मैंने हिंदी नहीं लिखी है, सॉरी फॉर दैट। अविनाश ने, मैं बता देता हूँ हिंदी में क्या लिखा हुआ है, है ना। अविनाश ने अठहत्तर परसेंट स्कोर किया एग्जाम में, ठीक है, अठहत्तर परसेंट उसके मार्क्स है। कपिल है एक दूसरा स्टूडेंट, उसके चौंसठ परसेंट मार्क्स आते हैं इस सेम एग्जाम में, ठीक है। दोनों को अगर मैं ऐड कर देता हूँ तब जाके मेरे को नाइन टू थ्री, नौ सौ तेईस मार्क्स मिल जाते हैं, ठीक है। Find the marks obtained by the Kapil in the examination, तो कपिल के कितने मार्क्स आए हैं ये आपको बताना है, है ना, क्योंकि सेवेंटी एट परसेंट है, किसका मार्क्स हो गए वो, टोटल मार्क्स का, टोटल मार्क्स का ही तो अठहत्तर परसेंट होगा, है ना। तो सेवेंटी एट परसेंट मार्क्स निकाल रहा है वो किसका, एक्स का सपोज, ये आपका सिक्सटी फोर परसेंट है किसका, एक्स का, है ना, बराबर हो जाएगा टू नाइन थ्री। बस तो ऐड कर लो ये, है ना, आठ और छः, आठ और चार बारह और सात और छः तेरह और एक चौदह into x divided by hundred, nine two three यहाँ से मिल जाएगा आपको, है ना। तो ये कैंसिल आउट भी हो जाएगा आई थिंक, दो से दो सते चौदह, दो से दो से ये पचास हो जाएगा और सेवेंटी वन से कैंसिल आउट हो जाना चाहिए, सेवेंटी वन से एक एक दो तीन, तो सात या इक्कीस यानी कि तेरह, तेरह पंजे पैंसठ, सिक्सटी फाइव यानी कि छः सौ पचास टोटल मार्क्स थे। बट आपको बताना क्या है, आपको तो वो मार्क्स बताने हैं जो कपिल ने स्कोर किया, और कपिल कौन सा था, जो चौंसठ परसेंट, मतलब कि छः सौ पचास का आपको सिक्सटी फोर परसेंट निकालना है, छः सौ पचास का आपको सिक्सटी फोर परसेंट निकालना है, बस निकाल दो इसको।
जो पहले को क्वेश्चन दिए थे सर वो तो आसान था यार आदर्श, ये वाला क्वेश्चन तो आसान था। फर्स्ट चार लेटर उठाओ उसको प्लस कर रहा है बस, है ना। इस फर्स्ट लास्ट वाले को उठाओ और यहाँ से स्टार्टिंग हुई है फिर एस से, ठीक है। ये थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो, पाँच से तेरह पंजे पैंसठ, पाँच दूनी दस, ये बत्तीस आ जाएगा, और तेरह दूनी छब्बीस, तो लास्ट में एक ही यूनिट में एक ही मेरे को दिख रहा है यूनिट डिजिट में सिक्स, और यही ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो इसको यूनिट डिजिट से करना था, ना कि आप पूरा का पूरा सॉल्व करते। क्लियर है सबको? बताओ, कुछ दिमाग में आ रहा है नहीं आ रहा है वो भी बता दो। कभी मैं समझा रहा हूँ आपको कुछ पल्ले ही नहीं पड़ रहा है, है ना। सबको दिमाग में जा रहा है ना कैसे चल रही है चीज़ें। चलो ठीक है, ये आसान सा क्वेश्चन है, इसको तो खुद कर लोगे आप, इसमें मैं क्या बताऊं, है ना, प्लस माइनस ही तो करना है। एक ये क्वेश्चन है जो मैं आपको दे रहा हूँ होमवर्क में। सिक्स फ्रेंड्स हैं, ये है आपका छह फ्रेंड है और ये सबके सब सिटिंग इन सर्कल में बैठे हैं, their back towards the centre, है ना, उनकी सेंटर की जो सेंटर की तरफ उनकी बैक है, यानी कि वो बाहर की तरफ देखेंगे फिर, ठीक है, ठीक है। तो this one is homework for you, ये आपका होमवर्क है जो आपको मेरे को करना है कमेंट सेक्शन में, ऑफलाइन कमेंट में। जैसे ये सेशन एंड हो जाता है उसके बाद मेरे को बताना कि क्या आंसर इसका आ रहा था, ठीक है। ये अच्छा क्वेश्चन है, इसको कर लेना। और एक ये इजी सा क्वेश्चन दे दिया मैंने जो कि नॉन वर्बल का है, ठीक है। उफ, मेरा नेटवर्क को भी ठंड लग गई है ट्रेन में। <laughs> ठीक है, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट, जैसा मैंने कल भी आपको बताया था, जो भी स्टूडेंट्स अभी कनेक्ट होना चाहते हैं फाउंडेशन कोर्स में SSC JE के, है ना, तो वो कनेक्ट हो सकते हैं, क्योंकि अभी नॉन टेक की क्लासेस स्टार्ट होने वाली है कुछ टाइम से ही, तो उसके बाद एंट्री नहीं मिलेगी। जो भी स्टूडेंट चाहते हैं कि आ, मेरे को इनरोलमेंट कराना है SSC JE के फाउंडेशन कोर्स में, क्योंकि SSC JE का फाउंडेशन कोर्स लंबा चलने वाला है, सात से आठ महीने का, क्योंकि आपको पता है अक्टूबर में आपका एग्जाम है, है ना। तो अगर आप चाहते हो कि, कि मेरे को सर फिफ्टी आउट ऑफ फिफ्टी लाने हैं, है ना, या फिर नॉन टेक में मेरे को एटी फाइव एटी तक पहुंचना है, तो फिर आप ज्वाइन कर सकते हो क्लासेस को। क्लासेस ज्वाइन करने का तरीका बड़ा सिंपल सा है, क्योंकि अभी स्टार्टिंग होने जा रही है, उसके बाद एंट्री नहीं मिलेगी किसी को भी, है ना, इस फाउंडेशन कोर्स में, क्योंकि ये बहुत अच्छे से डिज़ाइन किया गया है, है ना। एक एक चैप्टर्स को इंपॉर्टेंस दी गई है और काफ़ी लेंदी ब्रॉड वे में कवर कराया जाएगा एक एक चैप्टर को, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट्स इनरोल करना चाहते हैं वो करा सकते हैं। अभी आपको जाना है Adda twenty four seven dot com पे, ऑल कोर्सेज में जाके गेट एंड इंजीनियरिंग पे क्लिक कर सकते हो। अब आपके सामने दो तीन ऑप्शंस खुलते हैं, जैसे एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का पेपर है, आपको पता ही है, है ना, नोटिफिकेशन आ ही चुका था। SSC JE का भी आपके सामने है, आरआरबी का भी आपके सामने है, आरआरबी एएलपी आरआरबी JE का, है ना। तो अगर आप चाहते हो SSC JE में इनरोलमेंट कराना तो यहाँ आप इनरोलमेंट करा सकते हो। कैसे? मिशन SSC je 2023 के लिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग टू पॉइंट ओ बैट, ये मैकेनिकल का है, और आपका ये इलेक्ट्रिकल, ये मैकेनिकल, ये सिविल, है ना, तीनों आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं। तो जिस भी स्टूडेंट आप हो, जो भी स्टूडेंट आप हो, अरे शोभित कल टाइम ही नहीं मिला ना <laughs> वही तो मैं कह रहा हूँ, कल टाइम ही नहीं मिला है, है ना। जैसे ही टाइम मिलता है मैं बना दूंगा आपको, वो पक्का मिल जाएगी, कोशिश करता हूँ आज बना दूँ, है ना। तो जो भी स्टूडेंट्स इनरोल कराना चाहते हैं, जैसे ये सिविल इंजीनियरिंग का थ्री पॉइंट ओ बैच है, है ना, तो इसको आप एंटर कर सकते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने दिख रहा होगा आपको यहाँ पचास पाँच सौ सीट है, इससे ज़्यादा एंट्री नहीं मिलेगी इसमें, है ना। तो जैसे ही आप इसमें कराओगे, एक सेकेंड एक सेकेंड गाइज, ये ओपन नहीं हो रहा है यहाँ पे, मैं इसका करके दिखा देता हूँ आपको मैकेनिकल इंजीनियरिंग का, है ना। हाँ ये रहा सिविल इंजीनियरिंग 2.0 बैच। अब ये 3.0 बैच स्टार्ट नहीं हुआ है अभी, 2.0 बैच है आपके सामने। तो जैसे आप इस पर करोगे क्लिक तो फिर नीचे जाके एक सेकेंड, करंटली नॉट अवेलेबल दिख रहा है यहाँ पे, तो मैं मैकेनिकल का दिखा देता हूँ एक बार करके आपको, है ना। आई थिंक ये तो सही होगा। हाँ, तो जैसे आप व्यू ऑफर पे जाते हो, व्यू ऑफर पे जाके ये आपको बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये जो दिख रहा है यहाँ, है ना, वो आप कम कर सकते हो। कैसे? कूपन कोड एंटर करने के बाद, ठीक है। और कूपन कोड है आपका Y five one six, Y पाँच सौ सोलह। जैसे आप एंटर करते हो आपको अप्लाई करना है यहाँ पे, अप्लाई करते ही आपको यहाँ पे डिस्काउंट दिख जाएगा, और जो कि होगा आपका डिस्काउंट कितना, नौ हज़ार छः सौ चौबीस रुपये का डिस्काउंट, ठीक है। टू एट सेवन फोर में आप इनरोल करा सकते हो अगर आप कराना चाहते हो तब, ठीक है। ये लिमिटेड सीट इसमें अवेलेबल रखी है हमने, ठीक है। तो जो जो भी स्टूडेंट्स इनरोल कराना चाहते हैं SSC JE 2023 के लिए, है ना, वो ज्वाइन कर सकते हैं आपका ये फाउंडेशन बैच जो कि टारगेटेड है रहेगा और आपका SSC JE को ही टारगेट करेगा स्पेशली, ठीक है ना। चलो bye bye, take care everyone. इसमें अगर किसी को एनरोलमेंट कराना है तो जल्दी करा लेना, क्योंकि सीट्स फिल हो जाएंगी, फिर मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, मैं साफ बता रहा हूँ आपको, ठीक है। नॉन टेक्निकल ज्वाइन नहीं हो पा रहा है सर। नॉन टेक्निकल का स्पेशल तो मैंने बताया था कल आदर्श आपको, है ना, मैंने बोला तो था कैसे करना है ज्वाइन। यहाँ ऑल कोर्सेज में जाके गेट एंड इंजीनियरिंग पे जाओगे, आर आर बी एल पी पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये नॉन टेक्निकल का ही बैच है, टारगेटेड बैच सी बी टी वन। तो इसमें पूरा का पूरा सिलेबस कवर कराया जाएगा आपका, मैथ्स का भी और रीजनिंग का भी, <clears throat> और बाकी मैम भी है तो जीएस और साइंस भी रहेगी, ठीक है। इसमें भी सेम ही करना था आदर्श आपको, तो ये तो मैंने कल करके भी दिखाया था कैसे ज्वाइन करना है, प्रोसेस सेम ही है। वाई पाँच सौ सोलह यहाँ लगा हुआ, आप कूपन कोड अप्लाई करो, देखो पाँच सौ इक्यावन रुपये का हो जाता है, पाँच सौ इक्यावन रुपये का हो गया। यही तो मैं दिखा रहा था कि इतना सस्ता करा दिया है मैंने ये, ठीक है। नॉन टेक का पूरा का पूरा आपका इसमें काम बन जाएगा, ठीक है ना।
चलो bye bye, take care everyone, और मिलते हैं अभी ग्यारह बजे मैथ्स की क्लास में, ठीक है। तब तक आप थोड़ा फ्रेश फ्रेश हो जाओ, नहा धो लो, ब्रेकफास्ट कर लो, ठीक है। See you guys.